Hello friends, BBG educational hub में आपका एक बार फिर स्वागत है। हम यहाँ पर नया lecture शुरू कर रहे हैं हमारा रेनफॉल, humidity, क्लाउड्स। हम रेनफॉल हमारा मेजर टॉपिक है जिसके अंदर हम humidity और क्लाउड्स को भी देखेंगे। ये तीन भागों में डिवाइडेड है। पहले हम humidity को देखेंगे, humidity और इवापोरेशन और, और भी मेथड्स है, इवापोरेशन, ट्रांसपीरेशन, इन सब चीज़ों को देखेंगे। और उसके बाद हमारे देखेंगे क्लाउड्स सेकंड पार्ट में, थर्ड पार्ट में आएगा हमारा रेनफॉल। ठीक है, तो ये सभी प्रोसेस को समझने के पहले आपको इसके पिछले चैप्टर हमको पढ़ना पड़ेगा। जैसे हमारा टेम्परेचर है, लेटीट्यूड लॉन्गिट्यूड है, टेम्परेचर जोन्स है, तो उससे आपको और ज़्यादा क्लियरिटी मिलेगी। तो इसका पहले पार्ट को हम शुरू करते हैं जो है हमारी humidity, आद्रता। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर humidity के बारे में हम थोड़ा सा ओवरव्यू देखें कि कैसे humidity हमारे, आर्द्रता हमारे वायुमंडल में कैसे आई। ये किससे होती है? एक्सचेंज ऑफ वाटर से, पानी के आदान प्रदान से होती है। पानी का आदान प्रदान किस किस प्रोसेस से होगा? इवोपरेशन से होगा, ट्रांसपिरेशन से होगा, कंडेंसेशन से होगा और प्रेसिपिटेशन से होगा। देखिए इस प्रोसेस को हम एक छोटी सी, छोटे से डायग्राम से समझते हैं। सन है, सन रेज आई, ये वाटर बॉडीज़ है, यहाँ पर पानी की सतह है, यहाँ पर पेड़ पौधे, पेड़ भी लगा देते हैं हम एक। ठीक है, तो सबसे पहले क्या होता है, सूर्य का प्रकाश पड़ता है। सूर्य का प्रकाश पड़ता है, उसके कारण क्या होता है, यहाँ से इवोपरेशन होता है, वाष्पन होता है। ये वाष्पन ऊपर की तरफ जाता है, ठीक है, किसमें, कन्वेक्शनल वेव के फॉर्म में, है ना, कन्वेक्शनल रेनफॉल में हमारे ये काम आएगा। तो जो यहाँ पर वाष्प के जो कण बने वो किस फॉर्म में ऊपर की तरफ गए, कन्वेक्शनल वेव के फॉर्म में गए। इधर ही प्रोसेस होती है, ये जो पत्तियाँ होती है पौधे की, पौधे की पत्तियों के ऊपर छोटे-छोटे छिद्र होते हैं, उसको बोलते हैं स्टोमेटा। और इसी से क्या होते हैं पत्ते, इसी से पत्ते क्या करते हैं, पानी को बाहर निकालते हैं, है ना, वाष्प को बाहर निकालते हैं अपनी पत्तियों से। और यहाँ से भी क्या होता है, इसको बोलते हैं ट्रांसपिरेशन, वाष्पोत्सर्जन, इसको बोलते हैं वाष्पन। ये प्रक्रिया जो थी वाष्पन और ये थी वाष्पोत्सर्जन। ठीक है, ये दोनों प्रक्रिया। इसके बाद क्या हो जाता है, कंडेंसेशन। कंडेंसेशन की प्रक्रिया में क्या होता है, क्लाउड फॉर्मेशन होता है। कंडेंसेशन की प्रोसेस में क्लाउड फॉर्मेशन हुआ और कंडेंसेट होने के बाद जब ये सेचुरेशन लेवल पर पहुंच जाते हैं तो वापस कौन सी प्रक्रिया होती है, प्रेसिपिटेशन। प्रेसिपिटेशन, प्रेसिपिटेशन की प्रक्रिया में क्या होता है, प्रेसिपिटेशन में जब बादल काले घने हो जाते हैं और संतृप्त हो जाते हैं, उससे बारिश होने लगती है और ये प्रक्रिया पूरा जल चक्र या वाटर साइकिल कंप्लीट हो जाती है, पानी वापस अपने एटमॉस्फेयर में लौट कर आ जाता है। <clears throat> ठीक है, ये थी, ये भी सभी प्रक्रियाएं इसके अंदर क्या होगी, इंक्लूड होगी। ठीक है, ठीक है, अब क्या होता है कि ये जो हाइड्रोलॉजिकल साइकिल है ये हमारे सिस्टम में, है ना, सिस्टम में पानी को बनाए रखता है, क्योंकि पानी यहाँ से वाष्पित हुआ, कंडेंसेट हुआ, वापस रेनफॉल हुआ और वापस आ गया। तो ये टोटल अमाउंट जो मॉइस्चर का रहता है एटमॉस्फेयर में, ये हमेशा और हमेशा कांस्टेंट बना रहता है, नियत बना रहता है। ठीक है, ऐसा नहीं होगा कि यहाँ से इवोपरेट हो गया तो यहाँ पर मात्रा कम हो गई। हमारा एटमॉस्फेयर, टोटल एटमॉस्फेयर की बात करें पूरी पृथ्वी पर, पूरी पृथ्वी पर ऐसा नहीं होगा कि इवोपरेट होता जा रहा है और पानी कम हो गया पृथ्वी पर, ओशन वाटर लेवल कम हो गया। ये कहीं ना कहीं जाकर किसी अलग अवस्था में हो सकता है, सॉलिड फॉर्म में हो सकता है, ग्लेशियर्स में हमारे, ठीक है, लेक्स में इकट्ठा हो सकता है, ठीक है, माउंटेन ग्लेशियर में इकट्ठा हो सकता है, पोल्स पर इकट्ठा हो सकता है, ये सभी जगह पानी इकट्ठा हो सकता है, लेकिन ये कांस्टेंट हमेशा बना रहेगा। ठीक है, इवोपरेशन से कौन सी प्रक्रिया होती है, कंडेंसेट होते हैं और क्लाउड्स भी बनते हैं, कंडेंसेट होकर क्लाउड्स बनते हैं। ठीक है, और ये प्रेसिपिटेशन की प्रक्रिया कब होती है या फिर अवक्षेपण की प्रक्रिया कब होती है, जब रेनफॉल होता है, बरसात होती है, तो प्रेसिपिटेशन कब होता है, जब संतृप्त अवस्था आ जाती है। ये भी मैं आपको बताऊंगा, हम humidity के टाइप्स में देखने वाले। ठीक है, अब एक और फैक्ट पॉइंट, यहाँ पर दो तीन फैक्ट पॉइंट की बात करेंगे। हमारे एटमॉस्फेयर, एटमॉस्फेयर में हमेशा humidity ज़ीरो से चार परसेंट के बीच में ही रहती है, ये कभी भी ज़ीरो नहीं होती, ज़ीरो कभी भी हमारी humidity नहीं होती। कोई सा भी एटमॉस्फेयर हो, भले ही हम डेजर्ट में चले जाएं, वहाँ पर भी humidity आपको ज़ीरो नहीं मिलेगी। ठीक है, हर एटमॉस्फेयर में humidity हमको कितनी मिलेगी, इतनी तो मिलेगी ही। ठीक है, और इवन यदि हम एवरेज की बात करें तो फोर परसेंट humidity हमेशा प्रेजेंट होती है हमारे एटमॉस्फेयर में। ठीक है, अब humidity को मेज़र किससे किया जाता है, हाइग्रोमीटर से मेज़र किया जाता है। हाइग्रोमीटर, हाइड्रोमीटर और हाइग्रोमीटर में कंफ्यूज मत होना। ठीक है, ये हाइग्रोमीटर है, है ना, जिससे humidity मेज़र की जाती है, आर्द्रता का मापन किया जाता है। उसके बाद अपन चलते हैं और आगे बात करते हैं। देखिए <clears throat> अब क्या होता है, ये तो हमने इवोपरेशन देख लिया। अब क्या होता है, ये जो वाटर सरफेस है इसको सन रेज क्या करेगी, हीट करेगी। ये सन रेज ने ये वाटर सरफेस को हीट करा, उससे क्या होगा, इवोपरेशन होगा, वाष्पन होगा और वायुमंडल में क्या हो जाएंगे, ये कण आ जाएंगे। ये वायुमंडल में कण आ गए। ये किसके थे, पार्टिकल। ये पार्टिकल है हमारे humidity वाटर पार्टिकल। ठीक है, humidity वाटर पार्टिकल, और ये सस्पेंडेड पार्टिकल है जो हमारे एटमॉस्फेयर में है ही सही, ये कंटिन्यूसली हमारे एटमॉस्फेयर में ऐसे ही बने रहेंगे। और यही वाटर पार्टिकल क्या कहलाते हैं, ये हमारी humidity कहलाते हैं या फिर आर्द्रता कहलाते हैं। ठीक है, सूर्य की रोशनी के कारण जो भी इवोपरेशन होता है, वाष्पन होता है, उसके कारण जो कण हमारे वायुमंडल में रह जाते हैं उसको क्या बोलते हैं? आर्द्रता कहते हैं। ठीक है, यदि वाष्पन ज़्यादा होगा तो कण ज़्यादा होंगे, यदि वाष्पन कम होगा तो कण क्या होंगे? कम होंगे, पार्टिकल्स कम होंगे। एक और बात जान लेने लायक है, ठीक है, बताते हैं उसको आगे। देखिए, अब जो हमारी, हमने लेटीट्यूड लॉन्गिट्यूड देख चुके हैं, उसमें यह इक्वेटर है, ठीक है, इक्वेटर पर बहुत ज़्यादा इवोपरेशन होता है, है ना। तो हम क्या बोलते हैं, दस डिग्री नॉर्थ से लेकर ये दस डिग्री नॉर्थ है, ये दस डिग्री साउथ है, इस बीच में जो इवोपरेशन होता है कॉन्टिनेंट्स पर, ध्यान रखिएगा जो मैं बात बोल रहा हूँ कॉन्टिनेंट्स पर, ये जोन में कॉन्टिनेंट्स में जो इवोपरेशन होता है सबसे ज़्यादा होता है। इस जोन में कॉन्टिनेंट्स पर जो इवोपरेशन होता है वो सबसे ज़्यादा होता है, ठीक है, ये बात समझ में आई। फिर टेन से लेकर ट्वेंटी डिग्री, ये ट्वेंटी डिग्री तक आ गए हम, ये ट्वेंटी डिग्री नॉर्थ और ये ट्वेंटी डिग्री साउथ, ठीक है। तो टेन से लेकर ट्वेंटी डिग्री के बीच में ये वाला जो जोन दिख रहा है, इस जोन में, इस जोन में ओशियंस में सबसे ज़्यादा इवोपरेशन होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। ज़ीरो से लेकर टेन के बीच में नॉर्थ साउथ दोनों हेमिस्फीयर में, दोनों गोलार्धों में कॉन्टिनेंट्स पर सबसे ज़्यादा इवोपरेशन वाष्पन होता है, और दस से लेकर बीस डिग्री पर ओशियंस में, हमारे समुद्रों में सबसे ज़्यादा वाष्पन होता है। ये दो फैक्टर हमारे बहुत इंपॉर्टेंट है। और एक और चीज़ मैंने बताई थी, ज़ीरो से चार परसेंट के बीच में ही होगी humidity, और फोर परसेंट तो एटलीस्ट होती ही है हमारे इसमें एवरेज, हम इसको मानते हैं, ठीक है। अब humidity क्या होती है, जो हमने डेफिनेशन बताई, the amount of water vapour present in the air known as the humidity. हमारे वायुमंडल में जो आर्द्रता के कण होते हैं या फिर हमारे वाष्प के जो या जल के कण जो होते हैं, वही हमारी आर्द्रता कहलाती है, ठीक है, है ना। ये सभी जगह के लिए अलग-अलग होती है, ये सभी जगह के लिए अलग-अलग होती है। यदि हम कोस्टल एरिया की बात करें, ये इंडिया, ये इंडिया, तो इंडिया के ये कोस्टल एरिया, पूरा कोस्टल एरिया पर क्या होगी, ये अलग होगी। और जैसे ही हम अंदर की तरफ जाते जाते हैं तो क्या होता है, हमारी humidity कम होती है, क्योंकि ड्राई एरिया वहाँ पर सामने आते हैं, ठीक है। तो अब अपन देखते हैं humidity के टाइप्स, टाइप्स ऑफ humidity. आर्द्रता के कितने प्रकार होते हैं? तीन प्रकार होते हैं, तीन प्रकार होते हैं, शांति से समझिएगा और बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है और ये एग्जाम्स में आता है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेता है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं इसके लिए। हम दो बॉक्स लेते हैं, हम दो बॉक्स लेकर लेते हैं और क्या करते हैं, दोनों बॉक्स बराबर साइज़ वाले, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, इसमें सिर्फ इसको क्या करते हैं, हम बाहर के एटमॉस्फेयर में रखते हैं, आउटसाइड रखते हैं और इसको रूम में रखते हैं। इसको आउटसाइड हमने रखा तो क्या हुआ, इसके अंदर कुछ हवा भरा गई, इसके अंदर एक हवा भरा गई, ठीक है, कौन सी, आउटसाइड मतलब बाहर वाले इलाके की, और इसमें रूम हमारे कमरे की हवा भरा गई। हमने इन बॉक्स को नॉर्मली बंद कर लिया, हमने कुछ भी मेज़र नहीं करा, ना टेम्परेचर ना पेश प्रेशर ना कुछ। फिर क्या करते हैं, हम इन बॉक्स को लाते हैं और क्या करते हैं, इनको कंडेंस करते हैं इसकी एयर को। अभी हमने बोला एयर जैसी कंडेंस होगी, संघनित होगी, जैसी संघनन होगा वैसी क्या होगी, पानी बन जाएगा। तो अभी हम देख रहे हैं कि बारिश का मौसम चल रहा है, तो बारिश के मौसम में आर्द्रता ज़्यादा होती है, तो हमने बोला कि जैसी कंडेंस करा तो नीचे की तरफ क्या हो गया, थोड़ा सा पानी जम गया। उसके कंपैरिजन में रूम में क्या होगा, कम पानी जमेगा नीचे की तरफ। हमने पूरी एयर को कंडेंस करा, ठंडा कर दिया, उससे क्या होगा, पानी की बूंदें नीचे जम गई, ठीक है। अब इन पानी की बूंदों को हमने क्या करा, ग्राम में मेज़र कर लिया। इन पानी की बूंदों को हमने किसमें मेज़र कर लिया, ग्राम में मेज़र कर लिया, ठीक है। तो यहीं से हमारी क्या हो जाती है, एब्सोल्यूट humidity या निरपेक्ष आर्द्रता कैलकुलेट होती है। The total amount of the water vapour present present, ठीक है, है ना, मेजर्ड इन दी ग्राम। देखो टोटल अमाउंट ऑफ वाटर मतलब हमने क्या करा, इसमें कोई टेम्परेचर वेम्परेचर फिक्स करा क्या, नहीं, हमने जितनी भी हवा आई उसका हमने उससे पानी कंडेंस करके पानी निकाल लिया और पता चला हमको क्या, उसको ग्राम में मेज़र करा। तो यदि हम डेफिनेशन को और अंदर चलते हैं तो it is the weight of the water vapour per unit volume of air per unit volume, है ना, इकाई वायु के आयतन में, इकाई वायु के आयतन में मौजूद जल वाष्प की मात्रा क्या कहलाती है, हमारी निरपेक्ष आर्द्रता कहलाती है। इसको किस चीज़ में मेज़र करते हैं, क्योंकि ये क्यूब है, ये ये क्यूब है, हम एक क्यूब में मेज़र कर रहे हैं इसको, ये एक बॉक्स हमारा क्यूब है, तो क्या है, ग्राम पर क्यूबिक मीटर, ग्राम पर क्यूबिक मीटर में हम इसको मेज़र करते हैं। हमने एक बड़ा क्यूब लिया, उसके अंदर हवा भरी, कंडेंस करा, जितना ग्राम निकला उसको हमने कैलकुलेट कर लिया, ठीक है, ठीक। अब क्या होता है, ये जो इस वाले सिस्टम ने और इस वाले सिस्टम ने दोनों में हमारी आर्द्रता अलग-अलग दिखाई दे रही है, इसमें ज़्यादा इसमें कम है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर टेम्परेचर का डिफरेंस है, यहाँ टेम्परेचर ज़्यादा है और यहाँ टेम्परेचर कम है। तो किस पर डिपेंड करती है वो, हमारे टेम्परेचर पर डिपेंड करती है, ठीक है। एब्सोल्यूट humidity हमारे टेम्परेचर पर डिपेंड करेगी कि कितना टेम्परेचर है और उस टेम्परेचर के हिसाब से हमारे एटमॉस्फेयर में कितनी humidity प्रेजेंट होगी, ठीक है। ये थी हमारी एब्सोल्यूट humidity, निरपेक्ष आर्द्रता, जिसे ग्राम प्रति घन मीटर में मापा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं अपन, स्पेसिफिक humidity, अब स्पेसिफिक humidity को समझने का बहुत ही और भी इजी फंडा है, ठीक है। स्पेसिफिक मतलब ऐसी स्पेसिफिक चीज़ जो क्या हो रही है, चेंज नहीं हो रही, अर्थ पर चेंज नहीं हो रही। यदि हम आइडियल कंडीशन को माने तो चेंज नहीं होगी। क्या अर्थ पर टेम्परेचर चेंज हो रहा है सब जगह के हिसाब से? हाँ हो रहा है। प्रेशर चेंज हो रहा है, हो रहा है। और इवोपरेशन, इवोपरेशन भी चेंज हो रहा है, वाष्पन भी चेंज हो रहा है। क्या वेट चेंज हो रहा है पृथ्वी पर? नहीं हो रहा है। यदि हम आइडियल कंडीशन की बात करें तो, आइडियल कंडीशन की बात कर रहे हैं, वेट क्या हो रहा है, चेंज नहीं हो रहा है। तो हम विशिष्ट या स्पेसिफिक चीज़ कौन सी ले रहे हैं, वेट। हम किस में मेज़र करेंगे स्पेसिफिक humidity को? वेट में। ये एक स्पेसिफिक चीज़ है जिससे हम मेज़र करेंगे, ऐसा याद रखेंगे, ठीक है। तो पहले देखते हैं, it is expressed as the weight, weight of water vapour per unit weight of air. ऐसा हम इसको अब एग्जाम्पल में लेते हैं, ठीक है। हमने दो बलून लिए, हमने दो बलून लिए और बलून के अंदर क्या करी, वन वन के जी एयर भर दी, एक एक किलो हवा हमने उसके अंदर भर दी। अब क्या करेंगे हम, इसके अंदर से वेप-, वाटर वेपर को हम कैलकुलेट करेंगे कितनी वेप-, वेपर इसके अंदर मौजूद है। देखो ये वही आउटसाइड वाला और ये रूम वाला, ठीक है। अब आउटसाइड और रूम में से देखते हैं तो आउटसाइड में humidity अभी ज़्यादा होगी, ठीक है। तो अब ये हमारा एक एकदम स्पेसिफिक अमाउंट होता है क्योंकि ये चेंज नहीं हो रहा है। वेट क्या हो रहा है, चेंज नहीं हो रहा है। इसमें भी वन के जी एयर है, इसमें भी वन के जी एयर है, लेकिन humidity किस में ज़्यादा है, इसमें आउटसाइड वाले में बाहर ज़्यादा होगी, बारिश का मौसम है, ठीक है। और उसके बाद रूम में क्या होगी, humidity कम होगी। अब इसको किस में मेज़र करा हमने, क्या लिया था, केजी में, उसको किसमें लिया था, क्यूब में लिया था। तो हम इसको किसमें मेज़र करते हैं, ग्राम पर किलोग्राम में मेज़र करते हैं, ठीक है। हम इनमें से इसको कंडेंस करेंगे, humidity आर्द्रता या फिर जल के कण निकाल लेंगे और उनको ग्राम में मेज़र कर लेंगे। तो क्या होगा, ग्राम पर केजी, प्रत्येक किलोग्राम में कितनी आर्द्रता मौजूद होती है, ये उस किस पे डिपेंड करेगा, किस पर डिपेंड करेगा, उस केजी पर और उस जगह के टेम्परेचर पर भी डिपेंड करेगा, ठीक है। <clears throat> देखो अब जो स्पेसिफिक humidity होती है, स्पेसिफिक humidity प्रेशर और टेम्परेचर के चेंज से प्रभावित होती है, है ना। तापमान और दाब में परिवर्तन होगा तो उससे ये क्या होगी, अफेक्ट होगी, ठीक है। <clears throat> अब देखो एब्सोल्यूट humidity और रिलेटिव humidity जो है, रिलेटिव हम आके बताते हैं, एब्सोल्यूट humidity देख चुके, एब्सोल्यूट humidity और रिलेटिव humidity क्या है, वेरिएबल है, है ना। और स्पेसिफिक humidity क्या है, कांस्टेंट है, ठीक है। याद रखिएगा इनमें से कौन सी humidity कांस्टेंट है, हमारी स्पेसिफिक humidity कांस्टेंट रहती है, वो चेंज नहीं होगी। क्यों? क्योंकि वेट, हम वेट को ले रहे हैं, वेट सब जगह सेम होगा, इसीलिए। एक और सबसे important fact point, star point लगाकर लिख लीजिएगा, specific humidity inversely proportional to the atmospheric pressure. वायुमंडलीय दाब के क्या होती है, व्युत्क्रमानुपाती होती है। जैसे हम क्या बोलते हैं, ये है हमारी स्पेसिफिक humidity, विशिष्ट आद्रता इज इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू क्या, प्रेशर। और प्रेशर के बारे में तो हम देख चुके हैं, ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है टेम्परेचर के, ठीक है, ये टेम्परेचर के होता है। तो मतलब क्या हुआ, specific humidity directly proportional to temperature, temperature से सीधे सीधे रिलेटेड है, सीधे सीधे रिलेटेड है, क्योंकि हमने पहले ही बताया यदि टेम्परेचर बढ़ेगा तो इवापोरेशन बढ़ेगा, इवापोरेशन बढ़ेगा, इवापोरेशन जैसे ही बढ़ गया तो क्या हो जाएगा, इस इलाके में बहुत ज़्यादा पानी के कण होंगे और हम एक किलो यदि इसमें से हवा निकालेंगे तो एक किलो में ज़्यादा कण आएंगे, तो हमारी स्पेसिफिक humidity क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी ना, ठीक है। तो ये क्या होगा, directly proportional to temperature, inversely proportional to pressure. व्युत्क्रमानुपाती होती है किसके, दाब के, और समानुपाती होती है किसके, ताप के, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट होंगे इसके। नेक्स्ट अपन चलते हैं, हमारा आता है रिलेटिव humidity. ये humidity जो है हमारे एटमॉस्फेयर में humidity को मेज़र करने का सबसे सटीक तरीका है, ठीक है। तो हम इसको देखते हैं, ठीक है। जो मॉइस्चर हमारे एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट होती है, है ना, present in the moisture present in the atmosphere as compare to its as compare to its full capacity at the given temperature, ठीक है। अब हम क्या कर रहे हैं, टेम्परेचर को फिक्स कर रहे हैं, ये हमारा टेम्परेचर फिक्स हो गया, ठीक है। इस फिक्स टेम्परेचर पर हम वापस दो क्या कर लेते हैं, बॉक्स ले लेते हैं। हमने टेम्परेचर फिक्स कर लिया, हमने 27 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर कर लिया हमारा नॉर्मल टेम्परेचर पे, है ना। अब अपन देखते हैं कि इसमें कितनी humidity पहले से है, ठीक है, इसमें कितनी humidity पहले से है। यदि हम बोलते हैं कि ये बाहर आउटसाइड है और ये रूम है, ठीक है, तो आउटसाइड में पहले से ही कितनी है, 70% humidity पहले से ही 70 है ना, 70 humidity, 70 ग्राम हम मान लेते हैं कि 70 भरा हुआ है, ठीक है। और रूम में कितना है, ये मात्र 50 भरा हुआ है, ठीक है। अब दूसरी बात की जाए, इसकी टोटल कैपेसिटी कितनी है, यदि हम बोलते हैं तो हर चीज़ की टोटल कैपेसिटी हम क्या मानते हैं, 100, ठीक है। अब 100 तो मानते हैं टोटल कैपेसिटी, यदि इसके अंदर 70 पहले से ही मौजूद है तो इसकी कैपेसिटी और कितनी बची, इसकी कैपेसिटी बची 30 की। यदि इसमें 50 पहले से ही है तो कितनी बची इसकी कैपेसिटी और 50 की, ठीक है। तो ये जो बाहर वाली वायु है, हवा है, इसमें humidity को एक्सेप्ट करने की और ज़्यादा अंदर लेने की कैपेसिटी कितनी बची, 30।
कितनी बची? थर्टी। और रूम वाला जो है उसमें humidity कैपेसिटी कितनी बची? फिफ्टी। मतलब उसके अंदर क्या हो सकता है? Humidity कैपेसिटी फिफ्टी और आ सकती है। इसमें humidity कैपेसिटी कितनी बची? थर्टी और आ सकती है। जैसे हम एक गिलास का एग्जांपल लेते हैं, यदि हम बोलते हैं कि गिलास ट्वेंटी परसेंट भरा हुआ है तो उसकी कैपेसिटी और कितनी बची हुई है? एट्टी परसेंट कैपेसिटी और बची हुई है। तो यहाँ पर इसका फॉर्मूला आता है, ठीक है। तो relative humidity actual amount of the water vapour in the air, हमारी वायु में जो एक्चुअल अमाउंट में वाटर वेपर प्रेजेंट है, ये प्रेजेंट है, ठीक है, ये एक्चुअल अमाउंट में वाटर वेपर प्रेजेंट है, इतनी है। यदि हम इसको बोलते हैं ये कितनी है? सिक्सटी परसेंट, ठीक है, ये तो हो गया, मतलब एब्सोल्यूट humidity हमने देख लिया। फिर उसके बाद अपॉन में लिखते हैं, बटे में लिखते हैं humidity एट सेचुरेशन पॉइंट, संतृप्त अवस्था तक humidity, मतलब humidity कैपेसिटी, मतलब इसके अंदर और कितनी आर्द्रता आ सकती है, ठीक है, और कितनी आर्द्रता इसके अंदर आ सकती है। या तो इसको और सिंपल फार्मूले में लिखना चाहें तो ये क्या है हमारी absolute humidity upon humidity capacity multiply by hundred, simple सा होगा। एब्सोल्यूट humidity, टोटल humidity जितनी प्रेजेंट है, यदि हमने एब्सोल्यूट humidity निकाली कि सिक्सटी है, ठीक है, तो आ किस आ कितनी सकती है? थर्टी और आ सकती है, ठीक है, और क्या हो जाएगा, ये परसेंटेज में मेज़र हमारा हो जाएगा, ठीक है। तो इसको किस चीज़ में मेज़र करते हैं? परसेंटेज में मेज़र करते हैं, ठीक है। तो किसी भी वायु में मौजूद आर्द्रता है ना, किसी भी वायु में मौजूद आर्द्रता, ये जो मौजूद आर्द्रता है और आर्द्रता सामर्थ्य, humidity कैपेसिटी को क्या बोलते हैं? आर्द्रता सामर्थ्य के अनुपात को, ये जो दोनों हैं के अनुपात को क्या कह कहा जाता है? हमारी रिलेटिव humidity, सापेक्षित आर्द्रता कहा जाता है। किसके सापेक्ष मेज़र कर रहे हैं? फिक्स टेम्परेचर पर, ये याद रखिएगा, टेम्परेचर हमारा फिक्स है, फिक्स टेम्परेचर पर जब भी मेज़र करेंगे तो क्या हो जाएगी हमारी रिलेटिव humidity हमको पता चलेगी, ठीक है। तो ये थी हमारी रिलेटिव humidity, ठीक है। रिलेटिव humidity हमारी ये भी किससे, टेम्परेचर और प्रेशर से अफेक्ट होती है, ठीक है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं और देखते हैं रिलेटिव humidity से रिलेटेड कुछ और फैक्ट है। देखो relative humidity expressed in percentage, percentage में मेजर की जाती है, ठीक है। अब देखिए it is inversely proportional to the temperature, जैसे ये रिलेटिव humidity हो गई, ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टेम्परेचर, ठीक है, and directly proportional to pressure, क्योंकि हमको तो पहले ही पता है कि ये दोनों एक दूसरे के इन्वर्स होते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, रिलेटिव humidity सीधे सीधे संबंधित किससे है, प्रेशर से, ताप ताप से, और रिलेटिव humidity सापेक्षित आर्द्रता उल्टा दर्शाती है, है ना, उल्टा दर्शाती है, विपरीत स्वभाव दर्शाती है तापमान के। ये directly proportional to pressure and inversely proportional to temperature, है ना, व्युत्क्रमानुपाती है ताप के और दाब के अनुक्रमानुपाती है, ठीक है। चलो, है ना, मतलब जैसे जैसे रिलेटिव humidity कब बढ़ेगी, जब प्रेशर बढ़ेगा। जब दाब बढ़ा देंगे तो रिलेटिव humidity हमारी बढ़ जाएगी, और टेम्परेचर बढ़ा देंगे तो रिलेटिव humidity क्या हो जाएगी, अल्टीमेटली हमारी टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो रिलेटिव humidity हमारी कम आ जाएगी, कम हो जाएगी, ठीक है। अब फुल कैपेसिटी क्या होता है, फुल कैपेसिटी मतलब सैचुरेशन, फुल कैपेसिटी मतलब सैचुरेशन। सिंपल सी बात करते हैं, यदि हमने एक ग्लास लिया, उसके अंदर पानी लिया, अब पानी के अंदर हम क्या करते हैं, एक स्पून शुगर डालते हैं, ठीक है, एक स्पून शुगर डाली, वो इसके अंदर डिज़ोल्व हो गई, एक और स्पून डाली, वो भी हो गई, तीन डाली, चार डाली, ये चार इसके अंदर घुल गई, लेकिन हमने जब पांचवी डाली वो नहीं घुल पाई। क्यों? क्योंकि यहाँ पर वाटर पार्टिकल्स और शुगर पार्टिकल दोनों क्या हो गए, बराबर मात्रा में हो गए। यदि दोनों बराबर मात्रा में हो गए तो क्या होगा, यहाँ घुलेगी क्या, नहीं घुलेगी। तो इसको क्या बोलते हैं, संतृप्त अवस्था या सैचुरेशन पॉइंट बोलते हैं। और ऐसे ही होता है ये हमारे क्लाउड्स है, ये हमारे क्लाउड्स, और क्लाउड्स में भी क्या होगा, एक अमाउंट तक वेपर आएगी और इनकी होल्डिंग कैपेसिटी क्या हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी या फिर इनकी आर्द्रता ग्रहण करने की क्षमता क्या हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। जब आर्द्रता ग्रहण करने की क्षमता खत्म हो जाएगी तो कौन सा पॉइंट आ जाएगा, सैचुरेशन पॉइंट आ जाएगा। और सैचुरेशन पॉइंट में ही क्या हो जाती है, रिलेटिव humidity हंड्रेड परसेंट हो जाती है। सापेक्षित आर्द्रता सौ प्रतिशत होना मतलब संतृप्त अवस्था का आ जाना। संतृप्त अवस्था आ जाना मतलब हमारे क्लाउड सैचुरेट हो चुके हैं और अब ये और ज़्यादा ग्रहण नहीं करेंगे, मतलब बारिश होने का समय आ गया है। इसके बाद क्या होगा, बारिश हो जाएगी, ठीक है। यदि हमारी humidity के तीन टाइप है ना जो इम्पोर्टेंट है। नेक्स्ट अपन चलते हैं और आ, हमारे रेनफॉल और अदर टॉपिक से, ठीक है। इस रेनफॉल से रिलेटेड बहुत ही अच्छा टॉपिक है ये वाली। सबसे पहले आते हैं ड्यू पॉइंट में। ड्यू पॉइंट क्या है? ड्यू पॉइंट को ऐसा मत समझना ये ड्यू के बारे में बातचीत चल रही है, ये ड्यू पॉइंट कैसे आया इस बारे में बातचीत चल रही है। ये एक स्पेसिफिक टेम्परेचर है, अल्टीमेटली ये क्या है, स्पेसिफिक टेम्परेचर की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो देखते हैं, the air containing moisture to its full capacity, containing moisture to its full capacity, वही फुल कैपेसिटी मतलब आर्द्रता सामर्थ्य, मतलब उसके सैचुरेशन पॉइंट तक जब ये हंड्रेड परसेंट हो जाती है, ठीक है, तभी क्या होगा, ड्यू पॉइंट आएगा। लेकिन ड्यू पॉइंट आने के लिए क्या चाहिए, ड्यू पॉइंट आने के लिए हमको चाहिए टेम्परेचर कम, ठीक है। तो मतलब रिलेटिव humidity क्या हो जाए, सापेक्षित आर्द्रता क्या हो जाए, सौ प्रतिशत हो जाए, and the temperature set to be, क्या, क्या बोलेंगे उस टेम्परेचर को, क्या बोलेंगे, ड्यू पॉइंट। उसी ताप को, वो ताप At a specific temperature जिस पर क्या हो रिलेटिव humidity हंड्रेड परसेंट हो जाए। क्योंकि जैसे जैसे पहले ही बता दिया था, ताप बढ़ेगा, humidity कैपेसिटी बढ़ेगी, है ना। तापमान बढ़ते जाएगा तो आर्द्रता ग्रहण करने की क्षमता भी बढ़ती जाएगी, है ना। तापमान बढ़ाया तो क्या हुआ, एयर एक्सपांड होगी और उसके अंदर वाटर पार्टिकल समा जाएंगे, ठीक है। तो आर्द्रता ग्रहण करने की क्षमता भी किससे बढ़ती जाएगी, तापमान बढ़ने के साथ बढ़ती जाएगी। और एक ऐसा टेम्परेचर का लेवल, एक ऐसा टेम्परेचर का लेवल जब रिलेटिव humidity क्या हो जाती है, सौ प्रतिशत हो जाती है, उसको क्या बोलते हैं हम, ड्यू पॉइंट। और उसी बिंदु पर क्या आ जाता है, ड्यू बनना शुरू हो जाएगी, एक बूंद बनना शुरू हो जाएगी पानी की, ठीक है। <clears throat> The temperature at which at which saturation occurs in the given sample of air is known as dew point. एक निश्चित तापमान पर, एक निश्चित तापमान पर संतृप्त अवस्था आना, निश्चित तापमान जिस पर संतृप्त अवस्था आ जाती है किसी वायु की, संतृप्त अवस्था आ जाती है किसी वायु की, ठीक है। वायु की संतृप्त अवस्था कब आ जाएगी, उसमें humidity हंड्रेड परसेंट हो जाएगी, ठीक है। अब देखिए इसमें टेम्परेचर के बारे में यदि बात करें तो टेम्परेचर क्या होगा, मोर देन ज़ीरो डिग्री होना चाहिए। ये बात इंपॉर्टेंट है, याद रखिए, ठीक है, कि टेम्परेचर हमेशा ज़ीरो डिग्री से ऊपर ही होना चाहिए, है ना। नहीं तो क्या हो जाएगा, ये तो फ्रीज हो जाएगी, ये जो ड्रॉपलेट्स दिख रही है ये क्या हो जाएगी, ये फ्रीज हो जाएगी, जम जाएगी, ठीक है, ठीक है। यदि तापमान ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड से अबव है, ठीक है, ज़ीरो से ज़्यादा है, तो वेपर क्या होगी, कंडेंस हो जाएगी और लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है। लेकिन ये जो humidity है ये ड्यू पॉइंट दो जगह पर आ सकता है, दो जगह पर मतलब दो तरीके से आ सकता है। फर्स्ट थिंग मैं आपको बताता हूँ, सेकंड में अगली स्लाइड में चलेंगे। देखिए इसी से हमारा जो कोहरा होता है, कोहरा देखा है आपने, फॉग होती है, मिस्ट होता है, हम समझते हैं इसको आगे भी। देखो ये पार्टिकल है हमारे, कौन से वाले, डस्ट पार्टिकल, कोई से भी हो सकते हैं, डस्ट पार्टिकल हो गए, सॉल्ट पार्टिकल हो गए, कोल पार्टिकल हो गए, पॉल्यूटेड पार्टिकल हो गए, ये पार्टिकल है। तो एक रिलेटिव टेम्प, एक निश्चित तापमान पर जब ये पहुंच जाते हैं और ड्यू पॉइंट आ जाता है, ड्यू पॉइंट मतलब रिलेटिव humidity क्या हो जाती है, रिलेटिव humidity जब हंड्रेड परसेंट हो जाती है मतलब क्या हुआ, उसमें और ज़्यादा humidity नहीं आएगी। और ये humidity कहाँ जमने लगेगी, इन पार्टिकल के ऊपर बैठ जाने लगेगी, इन पार्टिकल के ऊपर वो humidity क्या हो जाएगी, धीरे धीरे बैठ जाएगी और क्या हो जाएगा, <clears throat> ये हमें विजिबल हो जाएगी, ये चीज़ हमको क्या होगी, दिखने लगेगी। अभी तो हमारा एटमॉस्फेयर में humidity होती है लेकिन दिखाई नहीं देती है, ठीक है, <clears throat> दिखाई नहीं देती है, लेकिन जैसे इन पार्टिकल के ऊपर जम जाएगी, ये छोटे-छोटे बहुत सारे पार्टिकल जम जाएँगे, धूल के कण उनके ऊपर, आप धूप, धूल के कण देखते हैं धूप में दिखाई देते हैं, कमरे में धूल उड़ती है, धूप आ रही है तो उसके अंदर छोटे-छोटे पार्टिकल दिखाई देते हैं, तो उनके ऊपर जब ये जम जाएगी तो ये दिखाई देने लगेगी। और ये जो पार्टिकल होते हैं जिसके ऊपर ये humidity आकर बैठ रही है, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियस, है ना, हाइग्रोस्कोपिक कंडेंसेशन न्यूक्लियस, इसको बोलते हैं आर्द्रता ग्राही कण, है ना, आर्द्रता ग्राही कण, ठीक है, या फिर संघनन वाले ऐसे कण जिसके ऊपर संघनन की प्रक्रिया होती है और इसके ऊपर वाटर पार्टिकल, वाटर ड्रॉपलेट्स, पानी की बूंदें बैठ जाती है, ठीक है, तो इसको क्या बोलते हैं, आर्द्रता ग्राही कण या हाइग्रोस्कोपिक कंडेंसेशन न्यूक्लियस बोला जाता है। इसमें क्या-क्या हो सकता है, इसमें हो सकती है डस्ट, इसमें क्या-क्या हो सकती है, डस्ट पार्टिकल हो सकते हैं, डस्ट पार्टिकल, स्मोक पार्टिकल, ठीक है, धुएँ के कण, नमक के कण, पॉलन हो सकते हैं, ये सभी कण इसके अंतर्गत मौजूद हो सकते हैं। ये सभी हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियस होते हैं। यदि ये हमारे एटमॉस्फेयर में नहीं होते तो हमारे यहाँ बरसात नहीं हो पाती, है ना, कंडेंसेट नहीं हो पाते क्लाउड्स, ठीक है, और बारिश नहीं हो पाती। कंडेंसेशन न्यूक्लियस के कारण ही ये प्रक्रिया चली आ रही है, ठीक है। तो ये था हमारा ड्यू पॉइंट, ऐसा पॉइंट जिस पर एयर सेचुरेट हो जाती है। अब अपन देखते हैं ड्यू को, ड्यू क्या चीज़ होती है, ठीक है, ठीक है। When the moisture is deposited in the form of the water droplets on the cold surface, ये ज़्यादा याद रखिए, cold surface of, of a solid object, ठीक है। जब, जब पानी की बूंदें संघनित होकर, जब पानी की बूंदें क्या होती है, जो हमारा एटमॉस्फेयर में जो ये आर्द्रता के कण हैं वो क्या हो जाते हैं, छोटी-छोटी बूंदों के रूप में, छोटी-छोटी बूंदों के रूप में ठंडी सतह पर बैठ जाते हैं, ठंडी सतह पर बैठ जाते हैं, लेकिन इसके अंदर हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियस आर्द्रताग्राही कण की उपयोगिता नहीं है, आर्द्रताग्राही कण इसके अंतर्गत नहीं होंगे। तो सरफेस पर, सॉलिड सरफेस पर, सॉलिड ऑब्जेक्ट पर बैठ जाती है। जैसे क्या हो सकता है, एक पत्थर हो सकता है, पत्थर के ऊपर ओस जमी हुई देखी होगी आपने। जैसे हमारे व्हीकल होते हैं, व्हीकल की विंडशील्ड होती है, है ना, व्हीकल का जो ये कांच लगा हुआ होता है इसके ऊपर, इसकी छत पर, क्यों? क्योंकि क्या हो जाते हैं, ये ठंडी के मौसम में ठंडे हो जाते हैं बहुत ज़्यादा, और जितनी भी humidity रहती है और उनको बैठने के लिए क्या चाहिए, ठंडी सतह चाहिए, कंडेंसेट होने के लिए क्या चाहिए, लो टेम्परेचर चाहिए, संघनित होने के लिए निम्न ताप चाहिए। निम्न ताप के कारण क्या हो जाती है, वो इस सरफेस पर बैठ जाती है, पत्थर पर बैठ जाती है, इसके ऊपर बैठ जाती है, है ना, पत्तों पर बैठ जाती है, घास के रेशों पर दब बैठ जाती है, ठीक है। तो ये क्या कहलाती है, हमारे ड्यू कहलाती है। ये हुआ ड्यू, और वो टेम्परेचर जिस पर सेचुरेशन आ जाता है उसको बोलते हैं ड्यू पॉइंट। वो टेम्परेचर जिस पर सेचुरेशन आ जाता है, वो तापमान जिस पर संतृप्त अवस्था आ जाती है, उसको ड्यू पॉइंट कह, कहा जाता है। और ये क्या कहलाती है? ड्यू कहलाती है। ड्यू पॉइंट के बाद ही ड्यू आएगी ये, क्योंकि एटमॉस्फेयर में humidity तो होनी चाहिए ना। Humidity होगी वो हंड्रेड परसेंट होगी, उसके बाद ही ये humidity इसके ऊपर जम पाएगी। ठीक है, अब इसकी कंडीशन क्या है? ड्यू कब कब हो सकता है? ड्यू हो सकता है क्लियर स्काई, मतलब स्वच्छ आसमान हो, है ना, रुकी हुई हवा हो, रुकी हुई हवा रहेगी तभी तो आसपास humidity, ये कोई एटमॉस्फेयर उसमें humidity यहाँ पर रुकी रहेगी, है ना। क्यों? क्योंकि हवा रुकी हुई है, यदि हवा होगी तो क्या करेगी, इसको बहा कर ले जाएगी। ठीक है, तो हवा रुकी हुई होनी चाहिए, रिलेटिव humidity हाई होनी चाहिए, है ना, सापेक्षित आर्द्रता उच्च होनी चाहिए, तभी तो सेचुरेशन पर पहुंचेगी। सापेक्ष आर्द्रता हमने माना नब्बे प्रतिशत है, नब्बे प्रतिशत मतलब बहुत चिपचिपा माहौल हो रहा है, ठीक है, तभी जाकर तो क्या होगा, कंडेंसेट होकर ये आर्द्रता यहाँ पर बैठ पाएगी, है ना। कोल्ड एंड लॉन्ग नाइट्स, आपको पता है कि रातें ठंडी के मौसम में बहुत बड़ी बड़ी होती है, क्योंकि कूलिंग टाइम, ठंडा होने का समय पृथ्वी का ज़्यादा होता है और पृथ्वी बहुत ठंडी हो जाती है। और ये आपको सुबह सुबह छः सात बजे आपके गाड़ियों पर, पत्थरों पर, पत्तियों की नोक पर ये आपको ऐसी दिखाई देगी बूंदें, है ना, लंबी रातों में। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। यह था हमारा ड्यू। उसके बाद आते हैं इवापोरेशन, वाष्पन। ठीक है, वाष्पन देखते हैं। ठीक है, ओशियन में जो है हमारा, ओशियन में हमारा क्या है, पूरा इकहत्तर प्रतिशत पानी है, है ना। हमारे पूरे ओशियन में क्या है, इकहत्तर प्रतिशत पानी है। ठीक है, जो पूरी सरफेस पर, जो टोटल अर्थ का 97 परसेंट है। ओशियन में क्या है, मतलब हम क्या बोले कि यदि कॉन्टिनेंट और ओशियन की बात करें तो 97 परसेंट क्या है, ओशियन ही ओशियन है। जो 97 परसेंट है वो ओशियन ही ओशियन है। Ninety, sorry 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 ninety one percent, seventy one, sorry sorry seventy one percent क्या है, ओशियन है। ये कॉन्टिनेंट है हमारा, और कॉन्टिनेंट कितने हैं, लगभग थर्टी परसेंट में है ना, ट्वेंटी नाइन परसेंट पे हमारे कॉन्टिनेंट है। तो ये जो सेवेंटी वन परसेंट हमारे ओशियन से, उसके अंदर कितना पानी मौजूद है, नाइन्टी सेवन परसेंट पानी मौजूद है। पानी का भंडार इसी में मौजूद है। ठीक है, और ये ही हमारी जल चक्र को चलाते हैं। यही ओशियन जो है हमारे जल चक्र को चलाते हैं। कैसे? ओशियन से ही 84 परसेंट इवापोरेशन होता है, है ना। इवापोरेशन में कंट्रीब्यूट करते हैं 84 परसेंट, और कॉन्टिनेंट्स कितना करते हैं, 16 परसेंट। सिक्सटीन परसेंट हमारे कॉन्टिनेंट, है ना, क्या करते हैं, कंट्रीब्यूट करते हैं, हमारा पक्ष लेते हैं किसमें, वाष्पन में। ठीक है, अब क्या होता है, हमने पहले ही बता दिया था कि महाद्वीपों पर, कॉन्टिनेंट्स पर, हमने ये वाली स्लाइड में शुरुआत में देख रहे हैं दस डिग्री, टेन डिग्रीज पर क्या होता है, इस बीच में कॉन्टिनेंट्स पर ज़्यादा इवोपरेशन होता है और ये ट्वेंटी डिग्री के बीच में क्या होता है, यहाँ पर ओशियंस में ज़्यादा इवोपरेशन होता है, ठीक है, क्योंकि इस इलाके में ओशियंस ज़्यादा है, ठीक है। जो एनुअल वार्षिक, जो एनुअल जो वार्षिक रूप से हमारा इवोपरेशन होता है वो सबसे ज़्यादा कौन से वाला इलाके में होता है, सब ट्रॉपिकल रीजन में होता है। सब ट्रॉपिकल रीजन में कौन से होता है, वेस्टर्न, वेस्ट नॉर्थ अटलांटिक, है ना, वेस्टर्न साइड में किसके, नॉर्थ अटलांटिक के, नॉर्थ अटलांटिक के वेस्टर्न साइड में होता है और नॉर्थ पैसिफिक ओशियन में होता है, है ना, वेस्ट अटलांटिक ओशियन में होता है और नॉर्थ पैसिफिक ओशियन में होता है, ठीक है। इन दोनों जगह पर उत्तरी प्रशांत महासागर में और उत्तरी अटलांटिक महासागर में सर्वाधिक मात्रा में इवोपरेशन, वाष्पन की प्रक्रिया होती है, क्योंकि बड़े-बड़े चौड़े सागर है। और इसी जगह पर हमने एक और चीज़ बात करी थी, ये अर्थ है, ये इक्वेटर है, इक्वेटर से ऊपर ट्वेंटी डिग्री नॉर्थ को हमने क्या बोला था, थर्मल इक्वेटर, है ना। तो ये थर्मल इक्वेटर या फिर तापीय भूमध्य रेखा है, तो वाष्पन कहाँ पर होगा, इसी वाले इलाके में, ओशियंस में होगा ना। देखो बीस डिग्री, ठीक है। और यहाँ पर एक और कारण इसका और बताया जाता है क्या, यहाँ पर स्ट्रीम्स चलती है, है ना, यहाँ पर जो स्ट्रीम्स चलती है, जलधाराएं चलती है, उसके कारण वाष्पन यहाँ पर ज़्यादा होता है। गर्म जलधाराएं हैं ये हमारी, है ना, गल्फ स्ट्रीम हो गई, क्यूरोशियोन, ठीक है। ये करंट चलती है, स्ट्रीम्स चलती है और करंट चलती है और गर्म है, इसलिए वाष्पन यहाँ पर ज़्यादा होता है, <clears throat> ठीक है। अब क्या होता है, सबसे ज़्यादा इवोपरेशन की बात करें, है ना, हमने बता ही दिया पहले ही, ये है, और दस डिग्री से दस डिग्री मतलब इक्वेटर के आजू बाजू वाला इलाका, तो ओशियंस में बहुत ज़्यादा इवोपरेशन होता है इक्वेटर के अराउंड, है ना। ये एक कॉन्टिनेंट और ओशियंस को दोनों को मिलाकर इक्वेटर पर, कॉन्टिनेंट्स और इक्वेटर दोनों को मिलाकर इक्वेटर पर सबसे ज़्यादा मात्रा में हमारा क्या होता है, वाष्पन होता है। अब देखिए वाष्पन की प्रक्रिया क्या होती है, process of evaporation. Sun rays, sun rays आएगी, सरफेस को गर्म करेगी, वे सरफेस को गर्म करेगी, जैसे ही सरफेस गर्म होगी, ठीक है, तो इसको क्या बोलते हैं, ये लेटेंट हीट होती है, है ना। एक चीज़ होती है लेटेंट हीट, ये हम उसमें भी समझेंगे, ये लेटेंट हीट है। अब ये लेटेंट हीट से क्या हो रहा है, एक लेटेंट हीट क्या होती है, एक मिनिमम टेम्परेचर होता है, वो किसी बॉन्ड को ब्रेक कर देता है। किसी बॉन्ड को ब्रेक करने के लिए मिनिमम टेम्परेचर को क्या बोलते हैं, उसकी लेटेंट हीट या गुप्त ऊष्मा बोलते हैं। गुप्त रूप से वो उसको ऊष्मा मिल जाएगी और वो उस सतह को छोड़कर चले जाएगा। यह हमारी पानी की सतह है, सूरज से रोशनी आई, ठीक है, सूरज से रोशनी आई तो क्या हुआ, यहाँ पर ये जो कण है, ये जो पार्टिकल है, ये क्या है, सिर्फ नीचे से और आजू बाजू से कनेक्टेड है, नीचे से और आजू बाजू से हाइड है ना, हाइड्रोजन बॉन्ड बना के रखे। लेकिन ये बीच वाला जो पार्टिकल है इसको निकालना मुश्किल होगा क्योंकि ये चारों तरफ से थ्री डी बॉन्डेड है, लेकिन इसके सरफेस क्या है, ये फ्री सरफेस है। फ्री, फ्री सरफेस वाले ये जो मॉलिक्यूल है क्या होंगे, इनको एक एनर्जी मिलेगी मोर देन 27 डिग्री सेंटीग्रेड। ये याद रखें, 27 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा ही तापमान पर वाष्पन होगा। 27 डिग्री सेंटीग्रेड से यदि ज़्यादा तापमान है तो ही वहाँ पर वाष्पन की प्रक्रिया होगी। तो यहाँ पर 27 डिग्री सेंटीग्रेड से तापमान ज़्यादा हो जाता है और ये बॉन्ड ब्रेक हो जाता है, ये हाइड्रोजन बॉन्ड जो है ब्रेक हो जाता है और ये पार्टिकल क्या हो जाते हैं, हमारे एटमॉस्फेयर में आ जाते हैं और ये क्या कहलाती है, हमारी आर्द्रता कहलाती है। ये हमारे एटमॉस्फेयर में आ जाती है, ये हमारी आर्द्रता कहलाती है। यही इवोपरेशन हो जाता है, यही इवोपरेशन हो जाता है, ठीक है। ये क्या हुई, ये जो टेम्परेचर था, ये जो टेम्परेचर था जो मिला, कौन सा, जो बॉन्ड ब्रेक करने के लिए ये टेम्परेचर 27 डिग्री के अराउंड, यही था हमारा लेटेंट हीट ऑफ इवोपरेशन, है ना, वाष्पन की गुप्त ऊष्मा। वाष्पन की गुप्त ऊष्मा ली और क्या हो गया, ये हमारे एटमॉस्फेयर में ये वेपर चली गई और ये कन्वेक्शनल वेव के फॉर्म में ऊपर जाएगी और क्या बनाएगी, बादलों को बनाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सूर्य की रोशनी आई, ठीक है, इसने ये सरफेस को गर्म करा, ये सरफेस गर्म हो चुकी है, ये सरफेस हमारी गर्म हुई और ये वाष्प उठकर ऊपर जा रही है और फिर यही वाष्प से क्या हो जाएगा, वापस बारिश होने लगेगी, ठीक है। तो ये था हमारा इवोपरेशन या वाष्पन, ठीक है। चलो आगे देखते हैं हम। <clears throat> देखिए अब क्या, वाष्पन तो देख लिया, ये इवोपरेशन हो रहा है, सनलाइट पड़ रही है, इवोपरेशन हो रहा है, ओशियन है, ठीक है। अब इसको कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं, फैक्टर अफेक्टिंग द इवोपरेशन, वाष्पन को प्रभावित करने वाले कारक, ठीक है। तो अमाउंट ऑफ वाटर अवेलेबल, किसी भी जगह पर पानी की मात्रा है ना, वो प्रभावित करती है। पानी की मात्रा कैसे, जैसे ओशियन है, ओशियन इतने सारे हैं, है ना, इतना सारा पानी है, ढेर सारा पानी है, तो वो क्या हो जाएगा, धीरे से गर्म होगा और धीरे से ठंडा होगा, ठीक है, धीरे से गर्म होगा, धीरे से ठंडा होगा। प्लस उसमें बहुत सारी इम्प्यूरिटी भी मिली हुई है, सॉल्ट्स मिले हुए हैं, और रिवर वाटर आता है, रिवर वाटर भी कुछ इम्प्यूरिटी लेकर आती है, है ना। तो ये सब इसके अंदर का मिल जाते हैं, ठीक है। और भी चीज़, ऑयल स्प्रेड हो जाता है और दूसरी चीज़ है, तो उसके कारण क्या हो जाता है, हम नॉर्मल चीज़ को देख रहे हैं कि ओशियन वाटर की क्वांटिटी ज़्यादा है तो वो धीरे धीरे गर्म होगा, उसके कंपैरिजन में छोटा सा लेक है, है ना, पॉन्ड है, वो जल्दी गर्म हो जाएगा और इसमें इवोपरेशन जल्दी होने लगेगा। गर्मी के मौसम में तालाब सूख जाते हैं, देखा है। दूसरा टेम्परेचर, यदि टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो इवोपरेशन ज़्यादा होगा, टेम्परेचर कम होगा तो इवोपरेशन कम होगा, पोलर एरिया में इवोपरेशन कम होता है। रिलेटिव humidity, रिलेटिव humidity मतलब रिलेटिव humidity है ना, जो हमने पिछले उसमें समझी वही है ना, जैसे हमने जो पिछले उसमें समझी, क्योंकि तापमान बढ़ेगा तो रिलेटिव humidity का उससे संबंध देखा था हमने, ठीक है, रिलेटिव humidity का संबंध देखा तो वो एक बार और दिखा देते। देखिए जैसे रिलेटिव humidity को हमने जो देखा था, ये हमारे रिलेटिव humidity, देखो रिलेटिव humidity किस चीज़ से प्रोपोर्शनल है, directly proportional to the atmospheric pressure. Relative humidity है ना हमारा, <clears throat> हाँ, रिलेटिव humidity सापेक्षित आद्रता, तो हम इसको देख पा रहे हैं है ना, प्रोपोर्शनल टू दी टेम्परेचर है ना, inversely proportional to the temperature, ठीक है, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टेम्परेचर से हो रही है। यदि टेम्परेचर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो रही है तो टेम्परेचर के बढ़ने से उस पर प्रभाव पड़ेगा, हाँ टेम्परेचर बढ़ने से उस पर प्रभाव पड़ेगा, है ना, कम या ज़्यादा होगी। <clears throat> चलो, area of the evaporation surface, evaporation surface का एरिया कैसा है, कैसे प्रकार के एरिया में इवापोरेशन हो रहा है, ठीक है, माउंटेन एरिया है, लेक एरिया है, कोस्टल एरिया है, ठीक है, तो एरिया पे डिपेंड करेगा। विंड स्पीड, यदि विंड होगी तो ये सरफेस को क्या करेगी, ठंडा करती रहेगी, इतना टेम्परेचर पर पहुँच नहीं पाएगी सरफेस। हवा तेज चलेगी तो क्या होगा, उसको टेम्परेचर को, उतने टेम्परेचर को पर पहुँचने नहीं देगी, कूल डाउन करती रहेगी, ठंडा करती रहेगी सरफेस को। एयर प्रेशर, ठीक है, तो प्रेशर, प्रेशर बढ़ना, टेम्परेचर कम होना, तो देखो <clears throat> एयर प्रेशर क्या होगा, जैसे सनलाइट आई, ये पार्टिकल्स है एयर के, ये एयर पार्टिकल हमारे एटमॉस्फेयर में है, तो क्या होगा यहाँ पर यदि हम प्रेशर को बढ़ा दें, यदि प्रेशर को बढ़ा दें तो टेम्परेचर क्या हो जाएगा, इस एरिया में ये पार्टिकल्स क्या हो जाएंगे, ब्लॉक हो जाएंगे, उस एरिया का प्रेशर बढ़ जाएगा, ठीक है, और ये पार्टिकल यहाँ से मूव नहीं कर पाएंगे। इस सरफेस पर प्रेशर बढ़ गया तो ये पानी की सरफेस पर भी प्रेशर बढ़ जाएगा ना, तो इसको सरफेस से एक भी पार्टिकल अलग करने के लिए ज़्यादा टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट होगी। प्रेशर बढ़ा देंगे तो क्या हो जाएगा, इवापोरेशन कम हो जाएगा। प्रेशर बढ़ा देंगे तो इवापोरेशन कम हो जाएगा, क्यों, क्योंकि प्रेशर बढ़ गया ऊपर से, तो ये जो पार्टिकल इसमें से निकल के ऊपर जाएगा तो इसको क्या होगा, अफेक्ट होगा, निकल नहीं पाएगा। <clears throat> कंपोजिशन ऑफ वाटर, गंदा पानी है, साफ पानी है, प्योर वाटर है, ओशन वाटर है, लेक वाटर है, सब है ना। रेट ऑफ इवापोरेशन, इवापोरेशन कितना तेज़ी से हो रहा है, इक्वेटर पर हो रहा है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पर हो रहा है, पोल एरिया पर हो रहा है, ठीक है। अब ठीक है, इसी कंडीशन में है ना, तो क्या होता है, वाटर अलग-अलग कंडीशन में अलग-अलग तरीके से होता है।
<clears throat> देखो ओशियन वाटर क्या होता है, ओशियन वाटर सॉल्ट से होते हैं तो वो थोड़ा सा कम धीरे से इवापोरेट होगा, और फिर जो रिवर वाटर है, रिवर वाटर क्या है, तेज़ी से इवापोरेट होगा, इसको तापमान ज़्यादा लगेगा ओशियन को, टेम्परेचर ज़्यादा रिक्वायर्ड होगा उसको, और इसको कम होगा क्योंकि इसमें इम्प्योरिटी है, इम्प्योरिटी क्या है, सॉल्ट से, ठीक है। अब क्या है, हाँ, इसके अलावा हमारे प्लांट से भी ट्रांसपीरेशन होता है, वाष्पोत्सर्जन होता है, है ना, पत्तों से वो वाष्प को निकालते रहते हैं, इसी प्रक्रिया के द्वारा हमारा इवापोरेशन होता है। देख नेक्स्ट देखते हैं हमारा कंडेंसेशन। कंडेंसेशन, कंडेंसेशन में इवापोरेशन की प्रक्रिया बहुत ही मुख्य भूमिका निभाती है, ठीक है। देखो सिंपल सी कंडेंसेशन को बात, बात बोलें तो conversion of the water vapour in what vapour into water. जैसे हमने इवापोरेशन को क्या बोला कि पानी का, पानी का वाष्प में परिवर्तन, पानी का वाष्प में परिवर्तन क्या कहलाता है हमारा, इवापोरेशन होता है। और इवापोरेशन के ही रिवर्स प्रोसेस को हम बोले कि हमारे जो ये बादल है, बादल से वापस पानी क्या हो जाएगा, नीचे आ जाएगा। यदि बादलों से पानी वापस नीचे हो गया तो ये किस प्रोसेस के कारण हुआ हमारा, ये प्रोसेस थी हमारी कंडेंसेशन। ये किसका, इवापोरेशन का रिवर्स प्रोसेस है, जिसमें पहले कंडेंसेशन में क्या हो रहा था, हमारे सर, सरफेस वाटर क्या हो रहा था, इवापोरेट होकर किसमें कन्वर्ट हो रहा था, water converted into the gas, है ना, वेपर में कन्वर्ट हो रहा है, गैस में कन्वर्ट हो रहा है, और फिर वापस गैस जो वेपर है वो वापस कन्वर्ट हो जाए किसमें, वाटर में। इसी प्रोसेस को क्या बोलते हैं, कंडेंसेशन, ठीक है। या फिर देखो और समझते हैं, <clears throat> इस जगह पर क्या हुआ, सॉरी देखिए इस जगह पर क्या हुआ, यहाँ पर हमारा ये थी सरफेस, यहाँ पर हमारी सरफेस हुई गर्म, हमारी सरफेस क्या हुई, गर्म। अब सरफेस गर्म हुई, उससे क्या हुआ, वाष्पन हुआ। सरफेस गर्म होने से वाष्पन की प्रक्रिया हुई, इवापोरेशन हुआ। इवापोरेशन से क्या हुआ, इसने हीट गेन करी, है ना। ये जो सरफेस थी पानी की, इसने हीट गेन करी, मतलब इसके पास क्या आ गई, टेम्परेचर आ गया। यदि इसने टेम्परेचर आ गया और टेम्परेचर को कहाँ लेके जाएगी, ऊपर, ये जा रही वेपर जा रही ऊपर और टेम्परेचर को लेकर जा रही, और टेम्परेचर कहाँ पर कंडेंसेट होगा, यहाँ पर, मतलब क्या होगा, यहाँ पर कंडेंसेट होकर क्या हो जाएंगे, क्लाउड, और क्लाउड जैसी बन जाएंगे तो ये क्या कर देंगे, हीट को रिलीज़ कर देंगे। ये क्या कर देंगे, हीट को रिलीज़ कर देंगे। जैसे यहाँ पर हीट गेन करी थी कौन सी, लेटेंट हीट ऑफ इवापोरेशन, वाष्पन की गुप्त ऊष्मा, ठीक है। तो यहाँ पर लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन, यहाँ पर कौन सी हीट रिलीज कर देंगे, कंडेंसेशन की। तो इसको क्या बोलेंगे, संघनन की गुप्त ऊष्मा, संघनन की गुप्त ऊष्मा, लेटेंट हीट ऑफ कंडेंसेशन। तो ये प्रोसेस कौन सी है? लॉस ऑफ हीट, हीट को लॉस कर देने वाली प्रक्रिया है, ठीक है। अब क्या होता है इसमें, ये प्रक्रिया कब होती है? जब रिलेटिव humidity क्या हो जाती है, हंड्रेड परसेंट हो जाती है, या फिर उसकी होल्डिंग कैपेसिटी है ना, होल्डिंग कैपेसिटी क्या हो जाती है, ज़ीरो हो जाती है, है ना। क्या हो जाती है, मॉइस्चर होल्डिंग कैपेसिटी जब भी क्या हो जाती है, ज़ीरो हो जाती है, मतलब और ज़्यादा मॉइस्चर को गेन नहीं कर सकता है, तब ऐसी कंडीशन आ जाती है। <clears throat> देखो उसके बाद क्या हो जाता है, जब भी सैचुरेशन पॉइंट आ जाता है तो जितनी भी वेपर होती है एक्स्ट्रा हंड्रेड परसेंट के अलावा वो कंडेंसेट होकर क्या होने लगती है, बारिश के रूप में बरसने लगती है, प्रेसिपिटेशन शुरू हो जाता है, वर्षण शुरू हो जाता है, वर्षा शुरू हो जाती है। और ये प्रक्रिया कहाँ पर होती है, यहाँ क्लाउड्स में होती है। और क्लाउड्स में क्या होता है, हाई-, हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियस, ठीक है, आर्द्रताग्राही कण होते हैं, वो क्या कर लेते हैं, ये आर्द्रताग्राही कण हो गए, ये अपने आसपास क्या करते हैं, वाष्प को जमा लेते हैं और एक बूंद बना लेते हैं पानी की, और ये पानी की बूंदें हमारी सरफेस पर गिरने लगती है और ये वापस गैस से कन्वर्ट होकर किसमें हो जाती है, वाटर में, लिक्विड में कन्वर्ट हो जाती है। यहाँ पर हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियस की अहम भूमिका होती है हमारे बरसात करवाने के लिए, <clears throat> ठीक है। ये किस पे डिपेंड करता है, condensation depends upon the amount of the cooling and amount of the cooling and relative humidity of the air. किस दर से, किस चीज़ पे डिपेंड करती है, किस दर से हमारा कूलिंग या फिर शीतलन हो रहा है, है ना, किस दर से ठंडा हो रही है हमारी हवा, ठीक है, और रिलेटिव humidity सापेक्षित आर्द्रता दोनों पर डिपेंड करता है हमारा कंडेंसेशन, ठीक है, ठीक है। अब ये किस किस चीज़ से प्रभावित होती है, volume of air influenced by the volume of air, कितने, कितना वॉल्यूम ऊपर की तरफ जा रहा है, तापमान, उसको अभी हमने बोला कि कूलिंग किस हिसाब से हो रही है, ठंडा किस हिसाब से होते जा रहा है ऊपर की ओर, प्रेशर दाब क्या है उस एरिया का, और humidity कितनी है, आर्द्रता कितनी ऊपर की तरफ जा रही है, इन सब चीज़ों से हमारा कंडेंसेशन अफेक्ट होता है, ठीक है। तो ये था कंडेंसेशन, सिंपल सी प्रक्रिया है। वाटर वापस हमारा जो, हमारी जो वेपर है वापस किस में कन्वर्ट हो जाएगी, वाटर में कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। उसके बाद आते हैं वाइट फ्रॉस्ट। फ्रॉस्ट क्या था, ड्यू पता है आपको, ड्यू हमने देखी थी। ड्यू नॉर्मल सी चीज़ है। देखो यदि किसी, ये पत्ती है हमारी, ये हमारी एक पत्ती है, इस पत्ती के ऊपर इस पत्ती के ऊपर क्या है, ये छोटे छोटे पार्टिकल किसके बैठे हुए हैं, ड्यू के हैं, ये ड्यू जमी हुई है। जब हमने ड्यू के बारे में बात करी थी, ड्यू कब होना चाहिए, जब कंडेंसेशन होगा। और कंडेंसेशन की प्रक्रिया जो हमने देखी थी, dew point, dew point zero degree centigrade से ज़्यादा टेम्परेचर पर होता है। ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा टेम्परेचर पर होगा तभी ड्यू होगी। जब टेम्परेचर ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड से अर्थात ड्यू पॉइंट से नीचे आ जाता है, ड्यू पॉइंट से नीचे आ जाता है, ठीक है, ओसांक बिंदु से जब भी तापमान नीचे आ जाता है, ओसांक बिंदु से तापमान जब नीचे आ जाता है तब स्थिति होती किसकी, फ्रॉस्ट की, है ना। <clears throat> फ्रॉस्ट की, या तो इसको क्या बोलते हैं, पाला पड़ना, पाला, इसको क्या बोलते हैं, पाला पड़ना। पाला पड़ना मतलब क्या हो जाता है, ये जो घास होती है, घास के ऊपर जो ऐसे वाटर पार्टिकल बैठे हुए होते हैं वो क्या हो जाते हैं, जम जाते हैं, आइस में कन्वर्ट हो जाते हैं, जैसे आपको यहाँ दिखाई दे रहा है और यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये फ्रॉस्ट की कंडीशन होती है, ठीक है। कि कैसे होती है, frost from the cold surface when the condensation takes place below the freezing point, है ना। कंडेंसेशन या फिर संघनन की प्रक्रिया zero degree centigrade dew point से भी नीचे वाले तापमान पर होती है। उसी प्रक्रिया को क्या बोलते थे हम, फ्रॉस्ट। उसमें क्या हो जाती है, जो पत्तों पर पड़ी हुई, सरफेस पर पड़ी हुई छोटी-छोटी पानी की बूंदें हैं वो क्या हो जाती है, जम जाती है, फ्रीज हो जाती है, जम जाती है और हमको ऐसी दिखाई देती है, ऐसी जमी हुई। उससे क्या होते हैं, ये पत्ते होन सड़ जाते, ख़राब हो जाते, ठीक है। तो पाला पड़ना एक खतरनाक स्थिति है हमारे फसलों के लिए। जनरली ये पाला पड़ता है हमारा चने की फसल जब लगती है, गेहूँ की फसल हम लगाते हैं तब, ठीक है। <clears throat> ठीक है, क्या होता है पाला? To express the moisture is is deposited in the form of minute, है ना, आइस क्रिस्टल्स। जब पानी के कण छोटे-छोटे बर्फ़ के कणों के रूप में परिवर्तित होकर पत्तियों पर जम जाते हैं, पत्तियों पर जम जाते हैं, उसे क्या बोलते हैं, फ्रॉस्ट बोलते हैं या पाला बोलते हैं, ठीक है। जनरली जो रूरल एरिया से है, ग्रामीण क्षेत्रों से, उन्होंने देखा होगा, ठीक है। <clears throat> ये चीज़ें होती है। इसमें तापमान क्या होना चाहिए, freezing point zero degree centigrade से तो नीचे ही होना चाहिए, है ना। फ्रीजिंग पॉइंट से कम टेम्परेचर ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे होगा तापमान तो क्या होगा, हमारा पाला हमेशा पड़ेगा, है ना, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं फॉग पर। फॉग छोटी सी चीज़ है, आपने सबने देखी हुई लेकिन समझते नहीं है, ठीक है। फॉग क्या होती है, इसको बोलते हैं कोहरा।
ये हमारा होता है कोहरा। कोहरा क्या होता है, ठीक है, कि when the temperature of the air masses condense and the large quantity of the water vapor falls all of the sudden, ठीक है। जब भी क्या होता है, सतह पर हमको पता ही है कि ये एक ऊंचाई है, ट्रोपोस्फियर वाला है, तो सबसे ज़्यादा मॉइस्चर कहाँ होगी, ये यहाँ नीचे वाले इलाके में होगी। सबसे ज़्यादा मॉइस्चर क्या होगी, नीचे वाले इलाके में होगी। और नीचे वाले इलाके में जब भी तापमान सडनली नीचे चले जाएगा, कम हो जाएगा, है ना, तो जब भी तापमान कम हो जाएगा, तो अभी हम देखते आ रहे हैं ड्यू पॉइंट, तापमान कम हो जाएगा तो उस तापमान पर क्या हो जाएगा, हमने हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियस भी देखे, तो यहाँ पर डस्ट पार्टिकल भी है, ये डस्ट पार्टिकल है बड़े वाले ऐसा मानते हैं, और छोटे वाले humidity पार्टिकल है। तो जैसे ही टेम्परेचर कम होगा तो ये डस्ट पार्टिकल का भी टेम्परेचर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, और इन डस्ट पार्टिकल के ऊपर क्या हो जाएगा, ये कंडेंसेट हो जाएंगे, ये छोटे छोटे पार्टिकल जो है ये कंडेंसेट हो जाएंगे, मतलब बैठ जाएंगे, और क्या हो जाएंगे, ठंडे होकर सफ़ेद सफ़ेद पार्टिकल के रूप में जम जाएंगे और दिखाई देने लगेंगे, है ना। क्या हो जाएंगे, जम जाएंगे डस्ट पार्टिकल, इसके ऊपर कंडेंसेट हो जाएंगे और वाइट पार्टिकल के रूप में ऐसे दिखाई देने लगेंगे, ठीक है। मतलब कंडेंसेशन का ही एक टाइप है, हम टाइप्स ऑफ कंडेंसेशन ही देख रहे हैं। तो कंडेंसेट हो रहा है किसके ऊपर, यहाँ पर जो पार्टिकल है उसके ऊपर कंडेंसेट हो गए, ठीक है। और क्या होते हैं, ये बारीक बारीक जितने भी कण होते हैं छोटे छोटे विजिबल हो जाते हैं, है ना। कुछ जगह पर मतलब क्या होता है, ये जो humidity इतनी सारी है, इतनी सारी humidity तो है, ये टेम्परेचर कम होने के कारण ये पार्टिकल फ्रीज हो जाते हैं, खुद से ही, खुद से फ्रीज हो जाते हैं। तो क्या हो जाता है, हमको क्या दिखाई देने लगती है, फॉग या कोहरा दिखाई देने लगता है। एक चीज़ आप सभी लोगों ने देखी होगी, जैसे ही आप फ्रीज़र का गेट खोलते हैं, फ्रीज़र का गेट खोलते हैं तो आपको एकदम धुआं धुएं जैसा नीचे की तरफ जाता हुआ दिखाई देता है। वो धुआं क्या होता है, जैसे ही हमने गेट खोला तो हमारे रूम में humidity तो है, वो फटाफट क्या होती है, उस फ्रीज़र के अंदर घुसती है और क्या हो जाती है, वापस ठंडी हो जाती है, वापस ठंडी हो जाती है और वाइट कलर के पार्टिकल में दिखने लगती है। तो ये दोनों प्रोसेस में होता है, या तो ये किसी पार्टिकल के ऊपर जम जाए या तो ये सडन फ्रीज हो जाए, अचानक से जम जाती है, है ना। या तो कंडेंसेशन न्यूक्लियस के ऊपर जम जाए, आर्द्रताग्राही कण के ऊपर जम जाए, या तो ये खुद से ही ठंडी हो जाए आर्द्रता हमारे टेम्परेचर के गिर जाने के कारण। तो आप जैसे फ्रिज खोलते हैं तो वाइट कलर का एकदम फॉग जैसा नीचे की तरफ आता है, एक बहता हुआ धुआं नीचे की तरफ जाता है, उसी को हम क्या बोलते हैं, वही है होती है हमारी क्या, फॉग, जो टेम्परेचर के सडन कम हो जाने के कारण हो जाती है। इसमें विजिबिलिटी पुअर हो जाती है और ज़ीरो हो जाती है, लगभग ज़ीरो के बराबर भी हो जाती है, ठीक है। अब जब ये हवा के साथ, है ना, ये बहुत ऊपर तक नहीं जाता। एक चीज़ और ध्यान रखिए, ये हमारा ट्रोपोस्फियर है, ये ट्रोपोस्फियर आ गया, ठीक है। तो ये जो फॉग होगी ये इसी इलाके में होगी, ये ट्रोपोस्फियर में नीचे के इलाके में ही आपको दिखाई देती है, इस वाले इलाके में, क्योंकि ये भारी कण है, जब भी आप फ्रीज खोलते हैं तो पार्टिकल ऊपर नहीं उड़ रहे होते, ये पार्टिकल नीचे की तरफ मोशन करते हैं। तो ये क्या हो जाते हैं, ठंडे होकर हैवी हो जाते हैं और हैवी होकर नीचे बढ़ जाते हैं। तो ये आपको फॉग दिखाई देगा सरफेस के पास में ही, जैसे इस डायग्राम में भी दिखाई दे रहा है, इमेज में दिखाई दे रहा है आपको। यहाँ पर इमेज में दिख रहा है कि टिप्स, ऊपर जो टिप दिख रही है ये ट्रीज़ की, ये खाली है, लेकिन नीचे की तरफ क्या दिख रहा है, धुआँ धुआँ दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ें क्या होती है, नीचे की तरफ धुआँ बैठ जाएगा और ये हैवी होती है, ये भी ध्यान रखिएगा, और ये हॉरिजॉन्टली मूव करेगी, तो उसको क्या बोलते हैं, है ना, एडिविक्शन फॉग। हम एडिविक्शन को देख चुके हैं, है ना, एडिविक्शन पिछले चैप्टर में बताया था, है ना। अभिवहन, अभिवहन मतलब हॉरिजॉन्टली फ्लो ऑफ एयर, है ना, हवा का क्षैतिजिक रूप से बहना, ठीक है। अब क्या होता है, कभी-कभी ऐसी फॉग कहाँ पर हो जाती है, ओशियन में भी हो जाती है, है ना। ओशियन में भी ऐसी फॉग्स अचानक से हो जाती है जब एक तरफ से ध्रु-, ध्रुवों से आने वाली ठंडी हवा, ये ठंडी हवा नहीं, ठंडा पानी, और ये भूमध्य रेखा से आने वाला वार्म वाटर, गर्म पानी, दोनों एक जगह मिलते हैं। तो यहाँ पर भी क्या होगा, गर्म पानी सडनली ठंडा हो जाता है, तो उसके कारण क्या हो जाती है, ऐसी वेपर निकलती है और ये फ्रीज हो जाती है और ऐसा एटमॉस्फेयर बना देती है, है ना, हैजी एटमॉस्फेयर बना देती है, है ना। तो फॉग की विजिबिलिटी कितनी होती है, लेस देन वन किलोमीटर, एक किलोमीटर से कम की विजिबिलिटी जब भी हो जाती है उसको हम क्या बोलते हैं, फॉग बोलते हैं। <clears throat> फॉग का एक और, एक और रूप है जिसको बोलते हैं मिस्ट, है ना, मिस्ट, इसको बोलते हैं धुंध। वो था कोहरा और ये है धुंध, जो आपने जनरली देखी होगी इंदौर में, यहाँ पर आप रहते हैं तो देखिए थोड़ा एकदम लाइट है, है ना, है ना, जगह वही है, सेम जगह का ही पिक्चर, पिक्चर है, लेकिन क्या है ये देखो यहाँ धुंध हो रही है इस इलाके में और यहाँ पर हो रही है फॉग, दोनों चीज़ें एक ही जगह दिखाई दे रही है। यहाँ पर देखो एकदम हल्का हल्का सा धुंधला धुंधला, लेकिन यहाँ पर एकदम गाढ़ा दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये क्या होता है, इसमें पार्टिकल क्या बनते हैं, बड़े बड़े बनते हैं। इसमें पार्टिकल क्या होते हैं, बड़े बड़े पार्टिकल्स बनते हैं, और ये बड़े बड़े पार्टिकल एक दूसरे में इतना ज़्यादा मर्ज नहीं हो पाते, ये दूर दूर हो जाते हैं, है ना। बड़े पार्टिकल बनते हैं प्लस ये दूर दूर हो जाते हैं, स्प्रेड हो जाते हैं, इसीलिए यहाँ पर ये पार्टिकल क्या हो जाते हैं, कम विजिबिलिटी को रिस्ट्रिक्ट करते हैं, कम विजिबिलिटी को रिस्ट्रिक्ट करते हैं, ठीक है। ये भी फॉग का ही एक फॉर्म हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर भी फ्रिक्वेंट मॉइस्चर फ्रीज हो जाती है, ठीक है, और ये फॉग से कम डेंस होते हैं, ठीक है, फॉग से कम डेंस होते हैं। इसकी विजिबिलिटी क्या होती है, मोर देन वन किलोमीटर होती है, एक किलोमीटर से ज़्यादा विजिबिलिटी होती है और दो किलोमीटर से कम होती है, मतलब एक से दो के बीच में इसकी विजिबिलिटी देखी जाती है। और उसकी कितनी थी, ये थी हमारी मिस्ट, और फॉग की हम बोले तो पॉइंट फाइव किलोमीटर, मतलब ज़ीरो से लेकर ज़ीरो से लेकर एक के बीच में क्या होती है, फॉग होती है, और ये मिस्ट होता है, ठीक है। बड़े कण होते हैं इसलिए इतने ज़्यादा धुंध दिखाई देते हैं, ठीक है। ये देखिए और ये देखिए, दोनों एक ही जगह दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट लास्ट दो चीज़ और चलते हैं, हेज़। हेज़ क्या होता है, मतलब एकदम पूरे एटमॉस्फेयर में एक जैसे ही छोटे छोटे पार्टिकल छा जाना, क्या हो जाता है कि हैजी एटमॉस्फेयर किसमें हो जाता है, गर्मियों में भी हो सकता है, ठीक है। <clears throat> उसको समर हेज भी बोला जाता है, ठीक है। कभी-कभी ऐसा हो जाता है क्योंकि धूल धूल बहुत ज़्यादा हो जाती है, वहाँ धुआँ ज़्यादा होता है, ठीक है। अब क्या होता है, डस्ट पार्टिकल, स्मोक पार्टिकल, है ना, dry particle, other dry particle, salt particle हो गए, डेजर्ट एरिया हो गया, धूल ज़्यादा उड़ रही है तो उस इलाके के कारण हो जाता है। लेकिन इसमें कंडेंसेशन नहीं होता। अभी तक की पिछली प्रोसेस हमने फॉग देखा, फॉग देखा, ड्यू देखा, मिस्ट देखा, इसके अंदर कंडेंसेशन होता है। लेकिन जो हेज होती है सिर्फ धुंधलापन, मतलब धूल, धुआँ, है ना, इन सब चीज़ों के कारण जो हो जाता है, उसके कारण होता है। ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है वहाँ पर, है ना, ठीक है। वाइल्ड फायर हो जाती है, मतलब जंगलों में आग लगना, दावानल, है ना। इंडस्ट्रीज़ होती है, इंडस्ट्रीज़ के आसपास आप कभी एमपी के सिंगरौली में विजिट करेंगे ना तो आपको ऐसा ऐसा माहौल दिखाई देगा, ठीक है। सिंगरौली में यदि विजिट करें तो ऐसा माहौल दिखाई देगा, वहाँ पर पावर प्लांट लगे हुए हैं। जैसे भिलाई में जाएंगे तो आप थोड़ा सा ऐसा माहौल दिखाई देगा। क्यों? क्योंकि वहाँ पर धुआं है, पावर प्लांट चलते हैं वहाँ, स्टील पावर प्लांट है, थर्मल पावर प्लांट है, तो वहाँ पर इस चीज़ के कारण ऐसा होता है। अब देखिए स्मॉग, स्मॉग है बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है जो भी एट प्रेजेंट चल रही दिल्ली में आप देख रहे हैं। यहाँ पर देखो एक गाड़ी के बाद आपको तीसरी चौथी गाड़ी दिखाई नहीं दे रही है ना, मतलब इसकी विजिबिलिटी कितनी होती है, पॉइंट फाइव किलोमीटर से भी कम होती है। अभी हमने फॉग में क्या बोला था, वन किलोमीटर से कम, लेकिन इसकी कितनी होती है, इसकी पॉइंट फाइव आधे किलोमीटर से भी कम की विजिबिलिटी होती है, ज़ीरो से पॉइंट फाइव के बीच में इसकी विजिबिलिटी होती है। फॉग क्या होता है, क्या स्मॉग क्या होता है, स्मॉग के बारे में देखते हैं। स्मॉग क्या होता है, स्मॉग मतलब क्या हुआ, ये कोल पार्टिकल हो सकते हैं, पॉल्यूशन हो सकता है, स्मोक हो सकता है, धुआं हो सकता है, ठीक है, धुआं हो सकता है, डस्ट पार्टिकल हो सकते हैं। ये सभी पार्टिकल जब शामिल होते हैं किसके साथ, फॉग के साथ। फॉग तो पहले ही डार्क है, एकदम डेंस है, उसके साथ यदि धूल धुआं, धूल धुआं और इसके कण सब मिल जाएंगे तो वो क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा हमारा स्मॉग। अल्टीमेटली पॉल्यूटेड पार्टिकल को ही इसमें शामिल किया जाता है, ठीक है। तो ये क्या है, फॉग के साथ इसमें भी कंडेंसेशन होगा, इसमें भी कंडेंसेशन होगा, लेकिन कंडेंसेशन किस पे होगा, जैसे मैंने पहले बताया था डस्ट पार्टिकल नॉर्मल है ना, डस्ट पार्टिकल के ऊपर कंडेंसेट होकर वाटर ड्रॉपलेट्स क्या हो जाएगी, जम जाएगी। लेकिन ये कैसी दिखाई देगी, ये थोड़ी सी वाइट कलर की दिखाई देगी, वाइट वाइट से दिखाई देते हैं जैसा हमने फॉग में देखा था। लेकिन जब ये ब्लैक कलर के पॉल्यूटेड पार्टिकल के ऊपर जमेगी तो क्या हो जाएगा, ये ब्लैक कलर की दिखाई देगी और विजिबिलिटी को क्या करेगी, बहुत ज़्यादा रिस्ट्रिक्ट करेगी, ठीक है, इससे सांस की बीमारी हो सकती है, सांस की बीमारी हो सकती है, इससे स्किन कैंसर हो, स्किन, या, इस, कैंसर नहीं, स्किन रिलेटेड प्रॉब्लम्स हो सकती है, रेस्पिरेशन सिस्टम हमारा श्वसन तंत्र खराब हो सकता है, आँखों की प्रॉब्लम हो सकती है, आँखों में जलन हो सकती है, ये सब प्रक्रिया, ये सब चीज़ें इसके साथ होती है। ये थे हमारे आज के मेन टॉपिक और हम इसके साथ अगले चैप्टर में मिलेंगे। अगला हमारा टॉपिक होगा क्लाउड्स और उसके बाद होगा रेनफॉल। बने रहिए BBG Educational Hub के साथ। Thank you, thank you so much.